चलिए, तो आज हमारे verb बेसिक का मॉडल का चैप्टर है जिसमें हम लोग verb का दसवां लेक्चर डिस्कस कर रहे हैं। डियर लर्नर्स, मैं आपको बता दूं कि अब तक मैंने पास्ट के बारे में बातें करी हैं और पास्ट के बारे में जो बातें हुई हैं उसमें कुड को हमने थोड़ा सा डिफाइन किया था कि कुड और मैनेज टू में क्या डिफरेंस होता है। अभी की क्लास में जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ वो ये पढ़ाने जा रहा हूँ कि शुड, मस्ट और ऑट टू क्या होते हैं। मैं डिफरेंस बताते हुए चल रहा हूँ। फर्दर मॉडल के कुछ और भी लेक्चर्स हैं जो आपको सोचने पर मजबूर करेंगे, कुछ अलग लेवल पर लेकर के हम लोग चीज़ों को आगे बढ़ेंगे, उन चीज़ों को भी मैं डिस्कस करूँगा। बट अभी एट द मीन टाइम हम लोग उन चीज़ों को नहीं जा रहे हैं। अभी हम एक, वैसे तो ये हाई लेवल पर ही मैं डिस्कस कर रहा हूँ, एडवांस लेवल पर ही डिस्कस कर रहा हूँ बेसिक से, लेकिन फिर भी इसका भी एडवांस अगर कुछ हो सकता है तो वो मैं आप लोगों को जल्द ही पढ़ाऊंगा। है क्या, आपको पढ़ाने से पहले मुझे भी पढ़ना पड़ता है, इन द सेंस मुझे भी रिसर्च करनी पड़ती है, कई बुक्स पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स देखने पड़ते हैं। कई बार लोग पूछ लेते हैं कि आप किस बुक से पढ़ते हो, बुक का नाम सजेस्ट कर दो, तो एक बुक हो तो सजेस्ट किया जाए, आई हैव मल्टीपल बुक्स, तो इसलिए कोई एक पर्टिकुलर बुक नहीं बताई जा सकती कि हाँ मैं इस पर्टिकुलर बुक से आप लोगों को पढ़ाता हूँ। आदित्य कुमार, गुड इवनिंग। चलिए, तो हम लोग अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और क्लास में जो हम लोग डिस्कस करते हैं, जो हमें डिस्कस, डिस्कस करना है कि सबसे पहले मस्ट को ही लिख लिया जाए। आई थिंक मस्ट क्या होता है, ऑट टू क्या होता है और आपका शुड क्या होता है। ये तीन चीज़ें हैं जो आज हम लोगों को डिस्कस करना है। मस्ट कब लगाते हैं, ऑट टू कब लगाते हैं, शुड कब लगाते हैं। कई सारे ग्रामेरियन हुए हैं, उन्होंने अलग-अलग बातें कही हैं। कई बार कह दिया गया है कि शुड माने ऐसे ही चाहिए, मस्ट माने ही चाहिए। हिंदी कर लेते हैं लोग, मतलब कहते हैं शुड में ज़्यादा प्रेशर होता है, मस्ट में ज़्यादा प्रेशर होता है। मशीन तो लगी नहीं कि वहाँ नाप लोगे जाकर। फिर कहते हैं ऑट टू तब लगाया करो जब तुम्हारे सभ्यता की बात हो, संस्कार की बात हो। तमाम चीज़ें लिखी गई हैं, वही चीज़ें मैं भी दोहरा देता हूँ, अभी रुकिए बस दोहराता हूँ। मस्ट का यूज किया जाता है ऑब्लिगेशन के लिए, मस्ट का यूज किया जाता है ऑब्लिगेशन के लिए, ऑट टू का यूज किया जाता है मॉरल ड्यूटी के लिए, शुड का यूज किया जाता है सजेशन के लिए।
बस हो गया, खत्म हो गया तीनों का यूज। लेकिन क्या आप समझ पाओगे कि क्या मॉरल ड्यूटी है, क्या सजेशन है, क्या ऑब्लिगेशन है, क्या है, मतलब किस तरीके से आप डिफाइन करोगे, I don't know, but मैं कुछ एग्जांपल आप लोगों को दे रहा हूँ जिससे आप लोग बेहतर सीख पाओगे, ठीक है। ये सारी बातें अगर हो जाएं तो आगे बढ़ें, कुछ एग्जाम्पल की तरफ बात करें। इस सेंटेंस में आप क्या फील करेंगे बताएं। देखो एक चीज़ मैं आपको बता दूं जो सबसे पहले आपको क्लियर होना चाहिए कि ये भ्रम निकाल दीजिए शुड और ऑट टू का। बस शुड में और ऑट में डिफरेंस इतना है, वैसे तो जहाँ जहाँ हम लोग ऑट को लगा सकते हैं वहाँ वहाँ शुड को लगा सकते हैं, लेकिन जहाँ जहाँ शुड को लगा सकते हैं वहाँ वहाँ ऑट को नहीं लगा सकते। जैसे लेस्ट के साथ हमेशा क्या आता है, शुड आता है, तो लेस्ट के साथ आप ऑट नहीं लगा पाओगे, हमेशा शुड ही लगा पाओगे। हाँ, जहाँ जहाँ ऑट लगा सकते हो वहाँ वहाँ शुड जरूर लगा सकते हो। बस अंतर इतना है कि शुड के साथ वो आपकी बेस फॉर्म आती है जिसको हम लोग फर्स्ट फॉर्म चिल्लाते हैं, और ऑट के साथ टू के साथ वो आपकी बेस फॉर्म आती है। बस इतना सा डिफरेंस है दोनों में। तो इसको लोगों ने नाम ही दे दिया ऑट टू, उसका नाम ऑट टू नहीं है, वो केवल ऑट है, उसके साथ टू और बेस फॉर्म दोनों आ जाती हैं। बस इतना सा दोनों में डिफरेंस है। अब हमें बताओ कि मस्ट आएगा कि शुड आएगा कि ऑट आएगा। हालांकि देखा जाए तो यहाँ पर आपकी फर्स्ट फॉर्म है तो ऑट टू नहीं आएगा, क्योंकि टू we one होता तो ऑट लगा देते। या ऑट टू शुड एक ही मतलब कन्वे करेगा, इसलिए दोनों में से क्या रखोगे वो अलग बात है, या मस्ट लगाओगे। ये थोड़ा सा आप लोग कमेंट करो जिससे मैं समझ पाऊँ। Good evening Chetna, good evening Ayush. Lest के साथ वुड नहीं आता बेटा, लेस्ट के साथ शुड आता है, एल्स के साथ वुड आता है।
अब आप लोगों के आंसर का अगर मैं वेट करूं तो लंबा समय लग जाएगा, मैं आंसर देता हूं। यहाँ पर जो आंसर होने वाला है, क्या आंसर होने वाला है? यहाँ पर जो आंसर होने वाला है, यहाँ पर आंसर होने वाला है मस्ट। यहाँ पर मस्ट आएगा। यहाँ पर जो आंसर आने वाला है, आंसर क्या आएगा? मस्ट आएगा। अब मैं पूछूं आपसे मस्ट क्यों आया, तो आप कहेंगे कि बाध्यता है कि काम कंप्लीट कर लो नहीं तो तुम्हें फाइन देना पड़ेगा, ऐसा कुछ आप सोच सकते हैं। लेकिन मैं आपको छोटी सी बात बताऊं, इन, इन, इन सारी चीज़ों में डिफरेंस क्या होता है, ये इस तरीके से मत पढ़ा करिए। इस तरीके से पढ़ोगे तो ये बुकिश लैंग्वेज लगेगी और समझ कभी नहीं पाओगे। इनमें कुछ अच्छी चीज़ें हैं सीखने की, समझने की, वो सीखिए। जैसे जब कभी भी आप बात करते हो ऑब्लिगेशन की, तो ऑब्लिगेशन का मतलब समझते हो क्या होता है? ऑब्लिगेशन का मतलब होता है it is decided, it is decided, ये पहले से ही डिसाइड कर लिया गया है, ये ऐसा ऐसा तुम्हें करना है, दैट इज कॉल्ड मस्ट। और शुड का मतलब होता है it is not decided, decide नहीं किया गया है, listener will decide, listener will decide. देखो दो चीज़ें होती हैं, एक स्पीकर होता है और एक लिसनर होता है। मानिए मैं स्पीकर हूँ और आप मुझे देख पा रहे हैं घर पर, आप लिसनर हैं। तो मैं स्पीकर हूँ और आप लिसनर हैं, मैं स्पीकर हूँ आप लिसनर हैं, तो बस आप इतना समझिए कि मस्ट का मतलब है इट इज़ डिसाइडेड और शुड का मतलब है लिसनर विल डिसाइड। तो अगर ये बातें समझ में आ चुकी हों अच्छी तरह से तो आप क्वेश्चन में आइए। क्वेश्चन अगर यहाँ तक होता, ऐसे कर देता हूँ मैं, तो आप चाहे मस्ट लगा देते चाहे शुड लगा देते, कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन लिखा है और be ready to pay fine, fine भरने के लिए तैयार हो जाओ। इसका मतलब वर्क टाइम पर ख़त्म हो, ये डिसाइड पहले ही किया जा चुका है, क्योंकि अगर डिसाइड नहीं किया होता तो तुमसे ये वार्निंग ना दी जा रही होती कि फाइन भरने के लिए तैयार हो जाओ। इसलिए आपको यहाँ पर मस्ट ही यूज करना पड़ेगा। एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, देखते हैं आप लोग वहाँ पर अप्रोच कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। जैसे मैंने कहा You go by taxi as there are no means available. No means मत कहो, दिक्कत दे देगा। नो अदर मीन्स को, है ना। You go by taxi as there are no other means available. Means का मतलब होता साधन, मतलब कोई और साधन अवेलेबल नहीं है, टैक्सी से जाओ। तो अब हिंदी कर लोगे आप लोग कि टैक्सी से जाना पड़ेगा, कई लोग हिंदी करने की आदत होती है, टैक्सी से जाना पड़ेगा। सृष्टि निगम गुड इवनिंग। तो इसमें क्या करोगे, मस्ट करोगे कि शुड करोगे? वैसे सजेशन भी तो हो सकती है कि तुम खड़े चौराहे पर भीग रहे हो और तुमसे कोई कहे कि एक काम करो, टैक्सी लो निकल लो, नहीं तो बहुत मार खाओगे। तो ये भी तो हो सकता है कि तुमको कोई सजेशन दे रहा हो। अगर सोचो तो ये भी तो हो सकता है कि आपको कोई सजेशन दे रहा हो कि टैक्सी लो निकल लो, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी तुमको। दिक्कत यहाँ से नहीं आती, दिक्कत यहाँ से आती है कि बच्चा लैंग्वेज को अपने हिसाब से समझना चाहता है। वो इंग्लिश हो, संस्कृत हो, तेलुगु हो, उड़िया हो, पंजाबी हो, कोई लैंग्वेज हो, वो अपने हिसाब से समझना चाहता है। अबे वो समझो जो क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन के अंदर झांको और क्वेश्चन से पूछो कि तुम क्या सुनना चाहते हो मुझसे। क्वेश्चन की डेप्थ में नहीं जाओगे तुमको दोनों बातें ठीक लगेंगी। कोई साधन अवेलेबल नहीं तो उसको जाना पड़ेगा टैक्सी से, ये भी बात ठीक लगेगी, मस्ट लगा दो। और कोई सजेशन दे रहा हो तुमको, भैया कोई साधन वाधन तो है नहीं, टैक्सी है पकड़ो निकलो, तो ये भी बात ठीक लगेगी। अब तुम करोगे क्या, फंस जाओगे बुरी तरीके से और घूम जाओगे।
मैं पोथी बांचने नहीं आया हूँ लाइव कि मैं पढ़ा के चला जाऊँ मार चार पन्ना और बच्चे कहें वाह सर क्या पढ़ाते हैं, एक लाइव में एकदम छींक आ जाती है। मैं उतना ही कॉन्सेप्ट डिलीवर कर रहा हूँ जितना तुम वाकई में बर्दाश्त कर पाओगे या जिसको तुम अच्छी तरह से दिमाग में प्लेस कर पाओगे। मैं बताता हूँ, यहाँ पर मस्ट आएगा। अब लोग कहेंगे भी देखा मैंने कहा था मस्ट आएगा। मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि ये जो लाइव बच्चे देख रहे हैं ये आंसर नहीं करते, क्योंकि उनको पता होता है कि आंसर करेंगे तो फंस जाएंगे। बेटा मस्ट आएगा। अब लोग कहेंगे सर देखा हमने कहा था ना जाना पड़ेगा टैक्सी से, कोई साधन नहीं है इसलिए। ये वजह नहीं है। कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट होता है, बाप बाप होता है। कॉन्सेप्ट में आओ। शुड तब लगाते हो जब लिखा होता है लिसनर विल डिसाइड, सुनने वाला डिसाइड करेगा। जैसे किसी से कहा वे टहल लो, तो बड़े प्यार से हाथ फेरते हुए कह देते हो उससे। मोटापा देखा किसी के तो उससे कहते हो यू शुड वॉक, तुम्हें टहलना चाहिए, तुम्हें टहलना चाहिए। अब यू डिसाइड करेगा कि हम टहलेंगे कि सोएंगे। तुम ठेकेदार मत बनो, तुमने कह दिया हमने सुन लिया। लिसनर विल डिसाइड कि हम टहलें या ना टहलें, दैट इज कॉल्ड शुड। वो शुड है। हमारे यहाँ तो कह दिया जाता है जहाँ चाहिए आ जाए, तो चाहिए हम तो फिर बहुत कुछ चाहिए, सबको ही चाहिए। कह दिया जाता है जहाँ पे चाहिए लगाओ, वहाँ देखो शुड लगा दिया करो, ही चाहिए तो मस्त लग, पता नहीं क्या क्या चलता है सब। इंडिया है ये, बदनाम कर रखा है इंग्लिश को लोगों ने। और बड़े हाई हाई कोर्स बिकते हैं, बड़े high high. Listener will decide, जहां पे लिसनर डिसाइड करता है, तो जब लिसनर डिसाइड करेगा तो शुड आएगा। जैसे किसी ने कहा your exams are near, you should study hard, तुम्हारी परीक्षा बड़ी निकट है, कठिन मेहनत करनी चाहिए। अब तुम करो ना करो, फेल हो जाओ, किसको क्या पता। तो अब अगर इस सेंटेंस को आप लोग देखो तो कुछ ज़्यादा गड़बड़ी नहीं दिखेगी, लेकिन एक एलिमेंट समझ में आ जाएगा। और वो कौन सा एलिमेंट समझ में आएगा? वो ये वाला एलिमेंट आपको समझ में आएगा। लिखा नो अदर मीन्स। मान लो कई सारे साधन हैं, टैक्सी है, मेट्रो है, बस है, और कुछ हो सकता है। वो कितने आलसी हैं, गेट पर बैठ के नहीं गेट खोल सकते। सही कह रहा हूँ? हम्म, ये रिक्शा है और ऑटो है। अब बैलगाड़ी नहीं लिखेंगे, थोड़ा आउटडेटेड हो जाएगा। जो कई सारे साधन थे, और वो कह रहा है कि no other means are available, मतलब टैक्सी को अगर, टैक्सी की स्पेलिंग गलत लिखी क्या? टी ए एक्स आई होती है तो वहाँ वाई लिखी हुई है, वो अभी ध्यान गया मेरा। बच्चों को कहने में देर नहीं लगती, vinay sir को टैक्सी की स्पेलिंग नहीं आती, टक से कहते हैं फिर वो। तो मेरी एक बात समझो, मेरी एक ब-, मेरी एक बात समझो, मेट्रो है, बस है, ई रिक्शा है, ऑटो है, ये सब है, ये भी नहीं अवेलेबल है, ये भी नहीं अवेलेबल है, ई रिक्शा भी नहीं अवेलेबल है और ऑटो भी नहीं अवेलेबल है। तुम डिसाइड तब करते जब तुम्हारे पास ये सब अवेलेबल था, तब तुम डिसाइड करते तुम्हें किससे जाना है। तुम्हारे अब तुम्हारे दिमाग की उपज कितनी है तुम डिसाइड कब करोगे? तुम डिसाइड तब करते जब तुम्हारे पास ऑप्शन होते। बड़ा सीधा सा मतलब है, तुम्हारे पास taxi, metro, bus, rickshaw, auto कब सब खड़ा होता और कहता चलो मालिक हमसे, चलो मालिक हमसे, तुम कहते हैं हाँ अब डिसाइड हम करेंगे, तब तुम शुड लगाते। शुड का एक ही मतलब है, लिसनर विल डिसाइड। अब वो सारी बातें रही नहीं, no other means are available, कोई मीन्स अवेलेबल नहीं है, केवल एक विकल्प बचा तुम्हारे पास, टैक्सी। तो लिसनर विल डिसाइड वाली हाँ बात तो खत्म हो गई ना। तो इसका मतलब इट इज डिसाइडेड कि अब तुम्हें टैक्सी से ही जाना है, अब निकलो इससे चुपचाप, इसलिए वहां पे मस्ट आएगा।
बच्चों आज लाइव में आप लोगों को क्वालिटी बेहतर दिख रही होगी। कल कैमरे का मैंने पिक्सल थोड़ा सा बढ़ा दिया है, मैंने कहा इसको थोड़ा और बेहतर कर दिया जाए। करने को तो मैं इसको और भी मतलब अच्छी क्वालिटी का कर सकता हूँ, बट वो आप लोगों का नेट बहुत ज़्यादा कंज्यूम करेगा। हम्म, चलो, जब ये सारी बातें तुम समझ चुके हो, अच्छी तरह से समझ चुके हो, तो एक क्वेश्चन और देख लो। तो खैर मस्ट, शुड, क्या क्या मैंने कहा, मस्ट क्या है, शुड क्या है और ऑट टू क्या है, ये थोड़ा सा आप लोगों ने समझ लिया होगा, थोड़ा सा आप लोगों ने समझ लिया होता। अब एक क्वेश्चन और देखो, you must have to wear mask, you must have to wear mask, you must have to wear mask. अब इसमें बड़े ध्यान से लोग गलतियां बता देते हैं, कहते हैं देखो, मतलब हर बच्चा बता लेगा, देखो सर ऐसा है, या तो ऐसे कह दो you must wear mask, और या तो ऐसे कह दो you have to wear mask, और दोनों बातें ही सही हैं। और जब ये दोनों बातें तुम्हें ठीक ठीक समझ में आने लगे तो समझना कि गई भैंस पानी में। क्योंकि जानते हो किताबों में एक रूल लिखा है, बड़ा बड़ा प्यारा रूल लिखा है, must is equal to have to. जहां जहां मस्ट आता है वहां वहां have to आ सकता है, और, और फिर ऐसे बगल में लिख दिया गया, ये कंपल्सन बताता है, मतलब मास्क पहनना जरूरी है बेटा, पहनो मास्क, चाहे have to लिख दो चाहे मस्ट लिख दो। अब ही के साथ लिखोगे तो हैज टू हो जाएगा। ये सब चिल्ला चिल्ला के सब तुम्हारे दिमाग में भरा गया।
चल देखो सही है कि गलत है। कंपल्सन मतलब समझते हो ना, बाध्यता, करना ही पड़ेगा। Thank you. चेतना दिल्ली से पढ़ रही हैं और उन्होंने लिखा है कि ऐसा कोई टीचर समझा ही नहीं सकता जैसा डेप्थ में आप समझा रहे हो। और इसके पहले भी जहाँ तक मुझे पता है कि आपने बहुत से लोगों का पेड बैच पढ़ा है, मुखर्जी नगर में आप बहुत टीचरों को जानती हैं और अच्छा लगा। अभी तो खैर मेरी कोई एज नहीं है पढ़ाने की, मैं भी एक लर्नर ही हूँ, not suppose to be a teacher. इसलिए मैं, अगर आपने कभी देखा हो तो मैं अपने नाम के आगे सर को रिमूव कर देता हूँ, Vinay Mishra ही लिखता हूँ। और आज मेरी नज़र पड़ी है अपने Telegram पर जहाँ लिखा है English by Vinay Mishra sir, वहाँ से भी मुझे सर को रिमूव करना है, वो आज ही करेंगे रिमूव। वो नज़र मेरी अभी पड़ी Telegram की जब मैं दोपहर में फाइल ओपन कर रहा था। तो जितना हो सके वहाँ से सब जगह बस प्लेन नाम ही रहे। हम्म, इसमें क्या गलती है? देखो आदत वही पुरानी है, करनी हमें मनमानी है। सेंटेंस ऐसा होना चाहिए ना जो बिल्कुल छू के निकले, लगे बे, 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 तो बिल्कुल सही है, गलती कहाँ है, हकीकत है, क्या गलती है। लेकिन एक चीज़ याद रखना, मैं सही नहीं लिखता कभी, मैं हमेशा गलत लिखता हूँ और ये गलत है। यहाँ मस्ट नहीं आएगा, यहाँ हैव टू आएगा, शुड तो कभी नहीं आएगा। पाँच किलोमीटर चलना है, क्या स्कूल दूर है, चलना पड़ेगा ही। हाँ, यहाँ पे हैज टू आएगा, ये गलत है, इसकी जगह पर हैज टू आएगा। अब बच्चा दिमाग होगा खराब, क्योंकि किताबें हैं वो इशारा कर रहे हैं इधर कि मस्ट और हैव टू एक ही है। कहाँ एक है? मस्ट में चार स्पेलिंग होती है और हैव में देखोगे तो हैव और टू मिला के पांच हो गई, छह हो गई। मैं हैज को मिला रहा था, हैज और टू पांच हो गई। मस्ट की स्टार्टिंग एम से होती है, इसकी एच से होती है। एम अल्फाबेट में तेरहवां नंबर होता है, एच आठवां नंबर होता है। रीजनिंग अगर आपने पढ़ी हो, तो बड़ा अंतर ऐसे ही है। लेकिन सर यहां पे तो कोई अंतर आपने नहीं बताया था, यहां अंतर क्यों हो गया, ये सोचने वाला विषय है। सुनो और सीखो। ऑब्लिगेशन भी दो तरह के होते हैं। अभी तो तुम इतना ही पढ़ो आप सभी लोग, अभी मैं Vinay Mishra मस्ट पॉसिबिलिटी बताता है, ये भी प्रूव करूंगा एसएससी सीजीएल के प्रीवियस ईयर से। मैं जीता हूं इंग्लिश को, मस्ट पॉसिबिलिटी बताता है, अभी मैं प्रूव करूंगा आने वाले समय में। पहले आप लोगों को वो पढ़ा लूं लेवल जो तमाम किताबों में लिखा है, किताब में यही तो लिखा है। लेकिन जब बहुत ज्यादा तुम रिसर्च कर डालोगे, बहुत ज्यादा सेंटेंसेस को पढ़ डालोगे, अब practical guide to English grammar Oxford University, Betty Azar अलग लिखा है, फंडामेंटल ऑफ English grammar अलग, an introduction to English grammar John Bettison अलग, पीसी रेन अलग, जेसी नेसफील्ड अलग, सबको पढ़ डालो। और पढ़ना है माइकल सॉन पढ़ लो, और पढ़ना है रेमंड मर्फी पढ़ लो, और पढ़ना है इंडियन राइटर पढ़ लो। अब उनके नाम नहीं लूंगा, नहीं तो कॉपीराइट कर देंगे हमको। सबको पढ़ डालो। निष्कर्ष यही कहेंगे मस्ट हैव टू एक है, लेकिन अंतर है। जब पब्लिक ऑब्लिगेशन होता है तो वहां पर मस्ट भी सही होता है और हैव टू भी सही होता है, जब पब्लिक ऑब्लिगेशन होता है। लेकिन जब वो सर्कमटेंशियल ऑब्लिगेशन होता है उस समय, उस समय केवल और केवल हैव टू सही होता है। अब इतना लिखने के बाद भी दोनों बातें आपको समझ में नहीं आएंगी, मैं समझाता हूं। वो स्थिति जब किसी पब्लिक मतलब पीपल द्वारा इंपोज की जा रही है, लोगों द्वारा इंपोज की जा रही है, जब वो पीपल द्वारा इंपोज की जा रही है, वो लोगों द्वारा इंपोज की जा रही है, तो चाहे जो लगा देना, लेकिन कोई तुमसे कहने के लिए बाध्य नहीं कर रहा है। परिस्थिति ही ऐसी है, सर्कमटेंसेस ही ऐसे हैं कि तुम्हें वो करना पड़ रहा है, तब तुम केवल और केवल ये लगाते हो। अब चलो मैं अंतर दिखाता हूं। जब कहा गया था कि मास्क पहनो बेटा, तो सिचुएशन आके नहीं कहती कि मास्क पहन लो, किसी व्यक्ति द्वारा यह कानून इंपोज किया गया होगा मास्क पहन, तो चाहे मस्ट लगा देते चाहे हैव टू लगा देते, दोनों सही था। यहां तुमसे कोई बाध्य नहीं कर रहा है कि तुम ये ठहरे परदेसी, तुम्हारा स्कूल ये, अब तुम जब तक पांच किलोमीटर चलोगे नहीं तब तक स्कूल जाओगे नहीं, पहले पांच किलोमीटर चलो तब स्कूल जाओ। कोई ये नहीं कह रहा तुमसे। तुम्हारा घर दूर है पांच किलोमीटर, कोई व्यक्ति तुम्हें नहीं इंपोज कर रहा है कि पांच किलोमीटर चलो तभी जाओ, कि पांच किलोमीटर चलना ही पड़ेगा भले घूमते रहो वहीं तब स्कूल जाओ ना। तुम्हारा स्कूल ही पांच किलोमीटर दूर है, और जब तुम्हारा स्कूल ही पांच किलोमीटर दूर है तो ये किसी पब्लिक द्वारा इंपोज नहीं किया गया, पीपल ने इसको इंपोज नहीं किया, ये सर्कमटेंसेस ऐसी है, परिस्थितियां ऐसी हैं कि स्कूल पांच किलोमीटर दूर है, तो तुमको केवल और केवल हैज टू ही लगाना पड़ेगा, वहां फिर तुम मस्ट नहीं लगा पाओगे। कितना बजा है? सात पचास हो गया। चलो बाकी मस्ट के बारे में मैं आप लोगों को अभी कल और पढ़ाऊंगा। अभी तो मैंने मस्ट का बहुत थोड़ा सा पढ़ाया है, कल और पढ़ाऊंगा। अभी किसी का डाउट वगैरह हो तो पूछ लो। देखो मेरी क्लास का मुझे नहीं लगता कि पीडीएफ भेजने का कोई अस्तित्व होता होगा कि मटेरियल भेज दीजिए। मैं लिखने में ही इतना पढ़ा देता हूं कि वो आप लोगों को इसकी क्या चार पन्ने की जरूरत है, तो इसको मैं भेज। हाँ भाई राम राम शिखर, एकदम ठीक हूँ। क्या हो रहा है? अच्छा अच्छा सीरियल, हाँ हाँ आ जाओ घर पे आ जाओ। मे, मेरे यूट्यूब पर प्लेलिस्ट नहीं है, यूट्यूब पर मेरे बैचेज हैं, पेड बैचेज हैं, और इस तरीके प्लेलिस्ट कोई इम्पोर्टेंट है नहीं। हाँ घर पे तो वही चल रही टाइमिंग है, आठ से नौ शाम को। हाँ हाँ, इसकी तो यार फाइव हंड्रेड है। तुम्हारे लिए फीस के लिए क्या दिक्कत है यार, तुम ऐसे ही आओ।
आ, कब से शुरू कर रहे हैं?
ये बैच में अभी तो मतलब ये बैच तो हमारे यहाँ ऐसा होता है कि टॉपिक वाइज स्टार्ट होते हैं, टॉपिक वाइज कंप्लीट होते हैं। तो तो cds के लिए मुझे स्पेशल देखना पड़ेगा। तो आप आ जाओ, आप परेशान नहीं हो। इतने जल्दी तो खैर हम जिम्मेदारी नहीं देते हैं कि दो महीने में कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि things will take time. But हाँ, जितना हो सकेगा वो हम गाइड कर देंगे अलग से। ठीक है, जैसा हो आप बताना हमको। वही है, हाँ हाँ वही है। ठीक भाई, हाँ हाँ बिल्कुल। किसी का हमें नहीं लगता कोई डाउट होगा, और इसको भेजने की नीड भी नहीं है कोई कि रोज़ रोज़ इसको भेजा जाए। ये सब नॉर्मल चीज़ें हैं, आई थिंक आप लोगों को पढ़ाते समय ही नोट कर लेना चाहिए। और कोई इतना काबिल भी नहीं होगा कि केवल पी, पी, ये पीडीएफ देख लेगा और कह देगा हमने नोट कर लिया, हमें समझ में आ गया। उसको वीडियो पे तो आना ही पड़ेगा, तो इसको भेजेंगे नहीं आज, केवल लिंक ही ठीक है। चलो, किसी का कोई डाउट तो नहीं है? चलिए ठीक है, सभी को राम राम, जय श्री राम।